Hello viewers, welcome back to the channel. So आज मेरे पास Bajaj Pulsar Ns 160 है जो कि ब्लैक कलर एलोइस के साथ अवेलेबल है एंड इसके साथ कंपटीशन होगा N250 जो पल्सर सीरीज का सबसे बिग पल्सर कहा जाता है। सो, दोनों में से किसमें आपको ज़्यादा Top Speed नजर आ जाता है, दोनों में से कौन से बेटर है एंड ट्वेंटी थाउजेंड एक्स्ट्रा देके N250 के आपको लेना चाहिए, सब कुछ डिटेल्स में बताऊंगा। एंड दोनों ही बाइक एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, दोनों ही बाइक नेकेड कैटेगरी के अंडर आता है एंड दोनों बाइक्स की अगर बात करते हैं तो दोनों ही bikes best value for money bikes in 2022 है। So I am Sudeep from the review zero five rider and आप सभी को रिव्यू सलाम। So let's start the video. So first of all N S one sixty के बारे में अगर बात करते हैं तो 2017 के एंड में यह बाइक लॉन्च हुआ था, तब से कभी सेल नहीं डाउन हुआ है एंड बहुत ही ज़्यादा तगड़ा सेल होता है। वन लाख एटीन थाउजेंड इसकी जो है ex showroom price in 2022। N two fifty के बारे में बात करते हैं, कुछ ही महीने पहले लॉन्च हुआ है, one lakh thirty eight thousand ex showroom price है इस बाइक का। Ns 160 बाइक सीधा हो जाओ एंड ये देख सकते हो bike N S one sixty xerox copy है टू हंड्रेड एन एस का एंड N250 के बारे में बात करते हैं, F250 का छोटा भाई है। सो, बात कर लेते हैं इसकी जो इंजन कावाल इसी के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर भी आपको bs6 इंजन मिलता है, यहाँ पर भी आपको bs6 इंजन मिलता है, दोनों में आपको एफ आई टेक्नोलॉजी के साथ इंजन आता है, एफ आई यानी कि फ्यूल इंजेक्शन। एंड बात कर लेते हैं फ्रंट साइड की। सो यहाँ पर थ्री हंड्रेड एम एम की ब्रॉड डिस्प्ले आपको दिया जा रहा है सिंगल चैनल एबीएस के साथ एंड इसकी जो मडगार्ड आता है दोस्तों ड्यूअल टोन कलर के साथ आता है। हंड्रेड एंड एट्टी सेक्शन का फ्रंट टायर आता है। Ns 160 के फ्रंट टायर आपको 90 बाई 90 सेक्शन का आता है, 260 mm display, single channel ABS, carbon fibre finishing की इसके साथ मडगार्ड आपको देखने को मिल जाता है। एबीएस की बैजिंग आप लोग यहाँ पर नोटिस कर सकते हो फ्रंट साइड की। दोनों बाइक का ही टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आता है दोनों बाइक्स की। 40 लीटर का फ्यूल टैंक आपको N250 पर मिलता है, 12 लीटर का फ्यूल टैंक आपको Ns 160 पर मिलता है। एंड यहाँ पर आपको इन्फिनिटी डिस्प्ले पहली बार पल्सर सीरीज में दिया जा रहा है, जो Ns 160 पर आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर नजर नहीं आएगा। या लोग देख सकते हो यहाँ पर N250 में गियर शिफ्ट इंडिकेटर आता है, बट Ns 160 आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर वगैरह नजर नहीं आएगा। डिजिटल एंड एनालॉग दोनों टाइप की मीटर कंसोल आपको एक साथ पहले से ही मिलता आ रहा है, जो टू हंड्रेड एन एस में आता है, आर एस टू हंड्रेड के साथ मिलता है, वही वाला मीटर कंसोल आपको यहाँ पर ऑफर दिया जा रहा है। क्लिप ऑन हैंडल बार आप लोग नोटिस कर सकते हो एंड इसकी जो हैंडल बार है आपको क्लिप ऑन है एंड N250 में आपको जो सिंगल हैंडल बार दिया जा रहा है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो यूएसबी चार्जिंग स्लॉट जो कि इमरजेंसी वक्त आपके काम में आ सकता है, आपकी फ़ोन अगर डैमेज हो जाता है तो। बट आपको यहाँ पर कोई भी यूएसबी चार्जिंग स्लॉट वगैरह अभी तक तो अपडेट नहीं आया है, बट आ जाएगा बहुत ही जल्दी। सीट के बारे में बात कर लेते हैं, तो स्प्लिट सीट आप लोग यहाँ पर नोटिस कर सकते हो। यहाँ पर भी स्प्लिट सीट के ऑप्शन आपको दिया जा रहा है जो काफ़ी ज़्यादा मुलायम कंफर्ट है। एंड रियर साइड की अगर बात करते हैं तो रियर पर आपको मोनोसॉक सस्पेंशन दिया जाता है दोनों बाइक पर ही। एंड N250 की थोड़ी सी ब्रॉड लगता है क्योंकि इसकी जो टायर साइज है वो थोड़ी सी फैट है एंड Ns 160 का टायर साइज थोड़ी सी पतला है दोस्तों। एन 250 में आता है 130 बाई 70 का टायर ट्यूबलेस, Ns160 में आता है दोस्तों 120 बाई 80 सेक्शन का टायर ट्यूबलेस। 230 mm डिस्प्ले है दोनों बाइक की रेयर पर, बट आपको दोनों बाइक पर ही एबीएस की ऑप्शन नहीं है। दोनों बाइक पर आपको सिंगल चैनल एबीएस दिया जाता है, दोनों बाइक पर ही एबीएस की कोई भी ऑप्शन नहीं है रियर पर। एंड रियर साइड देख सकते हो दोनों बाइक की जो टेल टायर है N250 की मुझे ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा क्योंकि वो D200 को काफ़ी ज़्यादा रिजेंबल करता है। ड्यूल बैंड एग्जॉस्ट आपको यहाँ पर दिया जाता है N250 में, बट Ns160 में आपको जो है अंडर बेली एग्जॉस्ट ऑफर किया जाता है, जो एग्जॉस्ट आप लोग नोटिस ही नहीं कर सकते। एंड Ns160 काफी पुराना बाइक है जो काफी लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आता है। N250 फ्रेश बाइक है, न्यू बाइक है, कुछ महीने पहले लॉन्च हुआ है। Ns160 पावर की वजह से फेमस है, लुक्स की वजह से फेमस है एंड N250 कुछ ही महीने के अंदर आया। सो देखते हैं ये कितनी ज्यादा मार्केट पे पकड़ बनाता है। एंड अब बात कर लेते हैं 160 NS का इंजन के बारे में। सो यहाँ पर आपको 5 स्पीड गियरबॉक्स ऑफर किया जाता है। इंजन के बारे में बात करते हैं 163 सीसी इंजन जो 17.2 bhp की पावर प्रोवाइड करता है 14.6 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क के साथ। Single cylinder 4 stroke 4 valve आपको यहाँ पर दिया जाता है। एफआई टेक्नोलॉजी के साथ इंजन आता है, इसलिए माइलेज थोड़ी सी इंक्रीज हो जाता है फ्यूल इंजेक्शन के लिए दोस्तों। एंड यहाँ पर जो ऑयल कूलिंग के ऑप्शन आपको प्रोवाइड किया जाता है दोस्तों। अब बात करते हैं N250 के बारे में। N250 पर 250 सीसी इंजन के साथ 24.5 bhp पावर जो 21.5 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ काम करता है। Single cylinder 4 stroke 2 valve आता है एंड यहाँ पर आपको 4 वाल्व नजर आ जाता है Ns160 पर, बट N250 पर आपको 2 वाल्व के ऑप्शन दिया जाता है, बट N250 पर आपको ऑयल कूलिंग के ऑप्शन दिया जाता है जो Ns160 पर भी आता है। एंड दोनों बाइक पर आपको फ्यूल इंजेक्शन है दोस्तों। माइलेज की अगर बात किया जाए तो Ns160 पर माइलेज आता है दोस्तों 40 टू 45, क्योंकि हमने टेस्ट किया है, रियल माइलेज है। N250 का माइलेज आता है 35 टू 40 तक। अब बात करते हैं 20,000 एक्स्ट्रा देखिए क्या क्या पाते हो as compare to Ns160। So Ns160 पर आपको जितनी भी लाइटिंग सेटअप आता है ना वो आपको हेलोजन के साथ मिलता है, बट N250 पर जितनी भी लाइटिंग सेटअप है आपको एलईडी के साथ दिया जाता है। Projector headlamp with DRL, turn signal indicator आपको हेलोजन के नहीं एलईडी के साथ ही मिलता है। 130 का टायर आता है, फ्रंट टायर फैट है, 300 mm डिस्प्ले आता है N250 में, बट दोनों ही आपको सिंगल चैनल एबीएस के साथ आता है। N250 में आपको स्लीपर क्लच के ऑप्शन है, infinity display, USB charging slot and infinity display पर आप लोग जो है दोस्तों गियर शिफ्ट इंडिकेटर नोटिस कर सकते हो, fuel gauge, odometer, trip 1, trip 2 जैसे ऑप्शन आप लोग नोटिस कर सकते हो। बट 160 NS में आपको ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं दिया जाता है क्योंकि N250 एक फ्रेश बाइक है, न्यू बाइक है, 250 सीसी की बाइक है, बिग पल्सर इसको कहा जाता है। Ns160 से N250 बेहतर है पावर में, फ्यूचरिस्टिक फीचर्स में, माइलेज में उतनी बेहतर नहीं है। टॉप स्पीड में भी N250 आगे निकल जाता है as compare to Ns160। So दोस्तों ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप 20,000 एक्स्ट्रा देके N250 लेना चाहते हो या फिर 20,000 कम देके पावरफुल Ns160 को लेना चाहते हो। सो, आज का वीडियो बस यही तक था। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को मेरा सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करना। मिलते हैं अगले कोई वीडियो में, तब तक अच्छे से रहिए, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।